ओ, किसी ने कहा था, किसी से न कहना लगे चोट दिल पर तो खामोस रहेना बना लो कोई खूब सूरत बहाना तडपोग जादा तो हसेगा जमाना मेरे आसुओ सी किलो मुस्कुराना मेरे आसुओ सी किलो मुस्कुरान और ये एक से एक रफे अब नीस बदान जी की तरब से एक से एक रफे का प्रुषकार बार बार आस्रिवादी कामना आरे ना देर ना देर देखिए जो ये प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहे हैं कि मलखान मिस्त्री जी फेकेदार उनकी तरफ से एक से एक रुपे का प्रुषकार नरेश इस्टूडियो जक्तारी आप ये पूरा प्रोग्राम 24 गंते के बाद नरेश इस्टूडियो जक्तारी यूटूब चैनल पर देखेंगे ओटेगे जिन बातों के लिए तलवीर को जाना जाता है और इस पेशल जिस बजन के लिए तलवीर को आमंत्रित किया है वो बजन आप लोगों के बीचे अगर करपा हो सके तो आप लोग बैठ जाओ जिससे के यह बॉक्स लोग रखेंगे अवाज कलाकार तक क्लियर आए तक समी से बेतर है सुनिये का वो बहन जिसके लिए हम लोग दलवीर को जानते हैं दलवीर को बुलाया गया का शरो दलवीर को जानते हैं दो। दढ जिक्त्रो समय का है जिस समय भगवान स्री क्रेश्ण के कहने पर मा कुंती करन के पास दान लेने के लिए गई रात्री का समय है करन ने देखा ये कौन नारी है जो रात्री में चली आ रही है तो करन ने कहा हे देवी तु कौन है क्यों आई है मेरे पास बेटा मुझसे कह रही क्या है मुझसे रिस्ता खास जब इतनी बाद मा कुंती ने सुनी मैं तो खुद अभागी हूं तू भी किसमत का हेटा है मैं तो खुद अभागी हूं और तू भी किसमत का हेटा है मैंने तलब तलब दिन काटे है तू करन ये मेरा बेटा है तू करन हमारा बेटा है तू करन मेरा ही बेटा है और ये दोसर पे सौर पे और मलखान धेकेटार उनकी तरफ से बार-बार आस्तिवादी कामना मलखान जी की तरफ से जब इतनी बाद करन ने सुनी तो करन इन सब्दों को सुनते ही रोने लगा और बोला मा ऐसी क्या मजबूरी थी जो आपने ऐसा किया पन्डी जी आपने ऐसा किया ऐसी क्या मजबूरी थी वो ऐसा गम का प्याला था जिसे जिप्या पीने नहीं देती गर जल में तुझे बहाती ना तो ये दुनिया जीने नहीं देती ये दुनिया जीने नहीं देती ये दुनिया जीने नहीं देती जब इतनी बात करन्य सुनी तो करन्य कहा कि तुम आ हो ये आदरी ठेकेदार साहब की और से सौर पे दल्वीर जी के लिए और है लवड़ा जब भरी सवा के अंदर तुमारे पांचों पुत्र मुझे सूत पुत्र कह करके संबोदित कर रहे थे अगर उस समय तुम सभा में खड़ी होकर के ये कह दें दी के ये करन्य तुमारा भाई है तुम्हे मान जाता हूँ लेकिन तुमने मा की बात किये तुम मा मैं गिनाता हूँ एक मां अंगद की हर कोई न जाने ना काउने वो पार और काउने वो जायो है काउने पालो और काउने वो जायो है हाँ जी अरी स्पंड जी एक मा अंगद की हर कोई न जाने ना काउने वो पारो और काउने वो जायो है और एक मा जस्त्वा भई ममता में भूल गई एक मा अंगद की हर कोई न जाने ना काउने वो पारो और काउने वो जायो है एक मा जस्त्वा भई त्वारत में भूल गई अपनो समझ के पूत पारो पारायो है अलूपी को बेटा पैदा भैवा अरजन से और बब्रबान पारो काउने नाम ना बतायो है और ममता की बात करे बेटा देगहात करे अपनो ही लाल तेने जल में बाहायो है अपनो ही लाल तेने जल में बाहायो है यह अदर्वी ठेकेदार जी की और से स्वार पे और है दल्भीर भाई के लिए सुन्सा वासन प्यार की धुन सुन्सा वासन यह अदर्वी ठेकेदार जुर्दार तालिया हो मैने तुझे चुल लिया मैने तुझे चुल लिया तु भी मुझे चुल सुम्सा वासन प्यार की धुन्द देगे भाया जी चल बाबा चल दूर कहीं चल चल बाबा चल दूर कहीं चल एक बार जोरदार तालिया वजा करके बड़े भाई रामविट जी का आप सम्मान करें एक बार जोरदार तालिया वजा करके क्योंकि यह हम छोटे वाईयों के लिए बहुती प्यार और इसनेया पैसे से इसनेया नहीं है जो एक हिर्दय का बहाव है आदी रात को भी पहुन कर दो के बहिया यह गीए चाहिए तुरंट तो मैं चाहूँगा एक बार जोरदार तालिया वजा करके आप राम्विर वहिया जी का सम्मान करें और यह हमारे वहिया जी की तरफ से एक बार इस बच्चे का जोरदार तालियों के साथ आप लोगा बढ़नार करें बंड़ी चल बाबा चल तूर कहीं चल चल बाबा चल तूर कहीं चल दुनिया की भीड में हम जाएना को चल तूर कहीं चल ओ दुनिया की भीड में हम जाएंगे निकल चल आड़ जब इतनी बास सुनी पैदा भ्यों आखि मूदू पियो नाए तेरो दूदू बाजियों के पालने की आसव मिटाईये काउने धरो नाधीर तीनों कलेजा चीर मावाली ममता तेने सारी कर दी मावाली ममता तेने सारी और आज आई बेईमान आज ली आईये तो बेटे वाला भावने करके नहीं आईये आज आई बेईमान ले बेकू मोते दान अर्जुन की जान मोते मागे बेकू आईये और ये सोर पे अमी अपनी इस प्रदान जी की ओर से हैं बार बार आसिवादी कामना कहने लगा करन मानू में कैसे तू मेरी माँ है वह देगा दिया मुझे दर जा नहीं हैतेरे तू दिवामुझ में तेरे दूद का मुझे कर जा नहीं तेरे दूद का मुझे कर जा नहीं देखे ये सोर पे मलकान ठेकेदार अमकी तरब से और ये पांच सर पे हमारे हरीस पंडी जी की तरब से टेकष्र जर्धा तालियम जाकर करके इन सभी दान शाने करें देखियों कुछ को Communist कि ये को भी यो जा जाने है और दूद का मुझे कर जाने है तेरे दूद का मुझे पर करजा नहीं है भगवान किसी का सूर की पंडी जी भगवान किसी का सूर की भगवान किसी का सूर की दी है मुझे सजा भगवान किसी का सूर की दी है मुझे सजा जब जिन्दगी यही है तो है जिन्दगी में क्या जब जिन्दगी यही है तो है जिन्दगी में क्या देखे यह यह जिन्दगी ता जिन्दगी है बिटा जिन्दगी से जंग जीन लेंगे हो साथी गर तेरा साथे हो भूल खिले और उम्र जाए सुरज निकले धल जाए सुख दुख जीवन के दो रंग है पल में आए पल में जाए तुम तो जुगनू बन के चमकना दिन हो चाहे रात हो जिन्दगी से जंग जीत लेंगे हम साथी गर तेरा साथे हो साथे गर तेरा साथे हो बहिया जी बेडा दल्वीर कहते हैं कि कोई बक्त आए ये बक्त जाए तमकते रहे हो तमकते रहोगे ये आकास ये आकास माना बड़ा है बहुत परसितारों के जैसे चमकते रहोगे जब करन बोला के भगवान किसका सूरकी दी है मुझे सजा तो मा कुंती बोली भवरे ने खिलाया फूल फूल को ले गया राज कुमर बेडा एक थी छोटी सी भूल भूल में चल गया यही चल अरे पल में उड़ गई धूल धूल से ही चल में गया लल क्या बात एक बार जोड़ार तालिया रामिर वहीया जी के लिए थी छोटी सी भूल भूल में चल गया यही चल कहने लगा मैंने फर्च अपने और देखिए हमारे गुर्देव ओपी भरमा जी एक बार जोड़ार तालिया मजा करके आप संबान करें मैंने फर्च अपने बड़े का निभाया शूत पुत्र तेरे अर्जुन धरमने बताया आ सूत पुत्र तेरे अर्जुन धर्मों ने बताया जादा कुछ नहीं कहना है बस इतना कहना है बहाना था मुझको तुझको किया फिर क्यों पेदा बहाना था तुझको तो मुझको किया फिर क्यों पेदा कुमाता कहूं तो कोई हर्जा नहीं है तेरे दुटे का गुटे दानी हूं दान ले जा दानी हूं दान ले जा और बेटा कहा है तो एक भर दान ले जा और ये सौर पे का प्रुषकार भहिया जी की तरब से लेने दान आई आके दान ले जा बेटा कहा है तो पांच बान ले जा और बरदान ये है तेरे लाल पांचों के पांचों रहेंगे तेरे लाल पांचों के पांचों रहेंगे तानी दान देने में लर जा नहीं है तेरे दूद का मुझ पे लर जा नहीं है और कहा किया पाप तूने मुझे को सताया मुझे पैदा करके तूने मुझे पैदा करके तूने जल में बहाया लिखे मेरे जीती सर्मा सदा सेरवन कर दुश्मन करन के आगे गर जा नहीं है तेरे दूद का मुझ पे कर जा नहीं है कर दूने मुझे कर दूने कर दूने कर दूने